हत्यारी पत्नी की इशारे पर ही प्रेमी ने हनीफ की ईंट से कूचकर हत्या की थी। पुलिस ने हत्यारोपी पत्नी और उसके प्रेमी रज्जाक को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही हत्या में इस्तेमाल किया गया ईंट भी बरामद किया है। चिलुआताल पुलिस ने हत्याकांड का खुलासा किया है। पहले से था प्रेम संबंध। चिलुआताल पुलिस ने घटना का खुलासा करते हुए बताया कि क्षेत्र के कड़जहां सिहोरवा बाजार निवासी 35 वर्षीय हनीफ राजगीर मिस्त्री का काम करता था। जगतबेला निवासी मो रज्जाक ठेके पर काम लेकर हनीफ को काम दे देता था। हनीफ की पत्नी सायरा खातून और मो रज्जाक के बीच पहले से प्रेम संबंध था। हनीफ को काम दिलाने के चलते वे अक्सर उसके घर आने जाने लगा। इससे उनका प्रेम परवान चढ़ गया। हनीफ की गैर मौजूदगी में वे हम मिलने लगे। इस दौरान कई बार उनके बीच अवैध संबंध बने। दोनों ने सरकारी अस्पताल में जाकर कई बार गर्भपात भी कराया। इस बीच हनीफ की एक जमीन फोरलेन में पड़ गई जिसके उसे 25 लाख रुपए मिले। हनीफ ने बैंक में पत्नी के साथ संयुक्त खाता खोलकर पूरी रकम जमा कर दी। रास्ते से हटाने को बनाया प्लान। रज्जाक और सायरा इस रकम को हड़पना चाहते थे, इसलिए दोनों ने अपने बीच से हनीफ को हटाने का प्लान बनाया। रज्जाक ने एक नया सिम लिया और 23 नवंबर को दिल्ली चला गया। उसने पहले ही दिल्ली जाने की जानकारी सभी को दे दी थी। दिल्ली पहुंचकर उसने अपना मोबाइल बंद कर लिया। फिर 26 नवंबर को वह दिल्ली से निकला। 27 नवंबर को खलीलाबाद आकर उतर गया, जहां से पीपीगंज पहुंच उसने चिउठा पुल के पास नया सिम मोबाइल में लगाया। तब तक अंधेरा हो चुका था। करमैया बंधे के पास पहुंच उसने हनीफ के मोबाइल पर फोन कर उसे रिसीव करने के बहाने बुलाया। हनीफ के पहुंचने पर उसने उसे गांजा पिलाया। नशा होने पर ईंट से सिर पर प्रहार कर मौत के घाट उतार दिया। वारदात को दुर्घटना की शक्ल देने के लिए उसने हनीफ को बाइक पर लिटाकर उसकी लाश को बंधे के नीचे ढकेल दिया। मोबाइल और कपड़े पर खून के छींटे लगने से उन्हें रामपुर पुल से नदी में फेंक दिया। उस पर कोई शक नहीं कर सके, इसलिए वह वापस दिल्ली चला गया।